हेलो, हमारा आज का टॉपिक है reaction of metals with water. ये हम थोड़ा सा पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि water के साथ मेटल्स किस तरह से रिएक्ट करते हैं। हमने डिस्कस किया था कि सोडियम पानी के साथ बहुत ही एक्सप्लोसिवली रिएक्ट करता है और बहुत सारी हीट रिलीज़ करता है और एक्सप्लोड हो जाता है। हमने ये भी पढ़ा था कि आयरन बहुत ही धीरे धीरे पानी के साथ रिएक्ट करके रस्ट यानी कि जंग बनाता है। नॉन मेटल्स पानी के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं। चलिए अगर हम इसके बाद देखें तो आप यहाँ पे हमने डायग्राम हमने डिस्कस किया था कि आपके बहुत सारे आप मेटल्स हैं। एल्यूमिनियम ये पानी से रिएक्ट नहीं कर रहा है, कॉपर पानी के साथ रिएक्ट नहीं करता है, आयरन भी पानी के साथ रिएक्ट नहीं करता, लेड एक और metal है ये भी पानी के साथ रिएक्ट नहीं करता है। मैग्नीशियम में आप देखेंगे छोटे छोटे बबल्स बन रहे हैं, तो मैग्नीशियम पानी के साथ थोड़ा बहुत रिएक्ट करता है। पोटेशियम में भी थोड़े बहुत बबल्स बन रहे हैं और सोडियम में थोड़े ज़्यादा बबल्स कर रहे हैं। तो कुछ मेटल्स जैसे कि मैग्नीशियम, पोटेशियम एंड सोडियम पानी के साथ रिएक्ट करते हैं और बहुत सारे मेटल्स पानी के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं। तभी हम metal के बर्तन में पानी को स्टोर कर सकते हैं। अ, बहुत ये जो थोड़े बहुत metal पानी से रिएक्ट करते हैं, ये पानी से रिएक्ट करके बनाते हैं मेटालिक हाइड्रोक्साइड। यानी कि आप यहाँ देख सकते हैं कि सोडियम water के साथ रिएक्ट करके सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है। Na ये water के साथ रिएक्ट करता है H2O के साथ और ये फॉर्म करता है, ये देखिए सोडियम हमने यहाँ लिखा, यहाँ से एक ऑक्सीजन ले लिया NaO और यहाँ से एक हाइड्रोजन ले लिया NaOH, और इसी के साथ एक हाइड्रोजन रह जाता है तो वो हमारा हाइड्रोजन गैस बन जाता है जो बबल्स के फॉर्म में बाहर निकलता है। यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे हाइड्रोजन गैस बबल्स के फॉर्म में बाहर निकल रही है in magnesium, potassium and sodium. अगर हम वहीं बात करें नॉन मेटल्स की तो ज़्यादातर नॉन मेटल्स पानी के साथ रिएक्ट नहीं करते, they do not react with water, और वो हाइड्रोजन गैस भी नहीं निकालते हैं, राइट। ये हमने डिस्कस कर लिया था। This is a very big table, will come back to this table after few minutes. अगर हम यहाँ देखें तो हमारे पास यहाँ पे बहुत सारे मेटल्स हैं। We have potassium. Metal को हम तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं वेट के बेसिस में। These are light weight metals और यहाँ पर हैवी वेट मेटल्स हैं। तो अगर हम यहाँ देखें तो पोटेशियम, पोटेशियम और सोडियम, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम का वेट काफ़ी हल्का है और ये जो metal है जैसे कि lead, copper, iron, silver, gold, इनका वेट बहुत ज़्यादा है। तो अगर हम हर metal को डिस्कस करें, ये इनके सिंबल्स हैं, these are the symbols. Potassium को हम के से डिनोट करते हैं, सोडियम को एन ए से, कैल्शियम का पहले दो लेटर हैं सी ए, एम मैग्नीशियम में एम और जी होता है। एल्यूमिनियम में पहले दो लेटर ए एल, जिंक में जेड और एन यूज़ होता है। लेड का साइंटिफिक नेम प्लम्बम है, इसलिए इसका नाम पीबी से स्टार्ट होता है। कॉपर का नाम क्यूप्रम है, इसलिए इसका नाम सी you start होता है। मरकरी का नाम हाइड्रोजाइरम है, इसलिए इसका नाम एच जी से स्टार्ट होता है। सिल्वर का नाम आर्जेंटेटम है, इसीलिए इसका नाम ए जी से स्टार्ट होता है। गोल्ड का नाम ऑरम है, इसीलिए इसे ए यू कहा जाता है। ये इनके लैटिन नेम्स होते हैं। तो अगर हम metal के बारे में बात करें कि मेटल्स किस तरह से ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं, water के साथ रिएक्ट करते हैं और एसिड्स के साथ रिएक्ट करते हैं, तो we'll discuss first with only with air and water. Potassium और सोडियम, ये दोनों के दोनों metal एयर के साथ बहुत ही स्ट्रांगली बर्न करते हैं metal ऑक्साइड्स बनाने के लिए, जो बेसिक होते हैं नेचर में। कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन, ये हमारे पांच मेटल्स बर्न करते हैं metal के साथ, ऑक्सीजन के साथ, लेकिन इनकी स्ट्रेंथ थोड़ी कम होती है, वाइगर थोड़ा कम होता है और ये भी metal ऑक्साइड्स बनाते हैं। अगर हम बाकी क्यों डिस्कस करें, लेड, कॉपर एंड मरकरी, ये हैवी metal है, ये बहुत धीरे धीरे ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके metal ऑक्साइड्स बनाते हैं। और सिल्वर और गोल्ड ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं, they do not react with oxygen. चलिए पानी के बारे में अगर डिस्कस करें, पोटेशियम एंड सोडियम पानी के साथ, ठंडे पानी के साथ भी रिएक्ट करते हैं और ये हाइड्रोजन गैस निकालते हैं, they release hydrogen gas और हाइड्रोक्साइड्स बनाते हैं, यानी कि N A O H sodium hydroxide and K O H potassium hydroxide. अगर हम कैल्शियम भी इसी के साथ है, कैल्शियम भी ऐसे ही रिएक्ट करता है, हाइड्रोजन गैस निकालेगा और एक हाइड्रोक्साइड बनाएगा, C A O H two calcium hydroxide. अगर हम बात करें मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन की, ये सिर्फ गर्म पानी के साथ रिएक्ट करते हैं, गर्म पानी के साथ भी नहीं, भाप के साथ रिएक्ट करते हैं, स्टीम के साथ रिएक्ट करते हैं, हाइड्रोजन गैस रिलीज करते हैं और metal ऑक्साइड बनाते हैं। अगर हम बात करते हैं lead, copper, mercury, silver and gold की, तो ये पानी के साथ कोई रिएक्शन शो नहीं करते। तो अलग-अलग मेटल्स अलग-अलग तरीके से पानी के साथ रिएक्ट करते हैं। ज़्यादातर हमने डिस्कस किया था कि नॉन मेटल्स हमारे पानी के साथ रिएक्शन इनका कम होता है या नहीं होता है। अगला टॉपिक है हमारा रिएक्शन विद एसिड्स। ज़्यादातर नॉन metal हमारे एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं, metal हमारे एसिड्स के साथ रिएक्ट करते हैं और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आ, इसको हम बाद में डिटेल में भी पढ़ेंगे। कॉपर हमारा एक ऐसा metal है जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करता है, लेकिन सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है। हमारे एसिड्स अलग-अलग तरह के होते हैं, तो इसको हम कल डिटेल में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही करते हैं।